cement खरीदने से पहले आपको इन बातों का ज़रूर ध्यान में रखना चाहिए। यदि आपने इन बातों का ध्यान नहीं दिया तो आपका cement ख़राब आपको मिल सकता है और आपका पैसा भी वेस्टेज हो सकता है और पैसा के साथ साथ आपका मकान भी डैमेज हो सकता है। सबसे पहले आपको कंपनी का नाम और ट्रेडमार्क देखना चाहिए और कंपनी के नेम में सबसे पहले आपको स्पेलिंग का बहुत ही ज़्यादा ध्यान में रखना है, क्योंकि स्पेलिंग में ही गड़बड़ होता है। मिलते जुलते नेम रखने के बाद में स्पेलिंग का डिफरेंस होता है, उसमें फर्जीवाड़ा हो सकता है। पॉइंट नंबर दो में हम बात करेंगे तो आईएसआई मार्क आपको जरूर चेक करना है, बिना आईएसआई मार्क का cement आपको नहीं परचेस करना है। पॉइंट नंबर तीन की हम बात करें तो पॉइंट नंबर तीन में आपको ग्रेड ऑफ cement और टाइप ऑफ cement आपको पता होना चाहिए, जैसे thirty three grade, forty three grade, fifty three grade, इस प्रकार से आपको ग्रेड का पता होना चाहिए और टाइप्स आपको पता होना चाहिए, ओपीसी cement ले रहे हैं आप या फिर पीपीसी cement ले रहे हैं। यदि आपको ये इन्फॉर्मेशन cement bag पर नहीं है तो आप उस बैग को परचेस नहीं करना है। Point number four, weight of bag, यानी कि cement bag पर उसका वेट लिखा होना चाहिए, चाहे वो फिफ्टी के जी का बैग हो या फिर ट्वेंटी फाइव के जी का। अधिकतर फिफ्टी के जी का बैग ही मिलता है, लेकिन कहीं कहीं ट्वेंटी फाइव के जी का बैग भी मिलता है, तो इसलिए आपको वेट ऑफ बैग अवश्य चेक करना है। पॉइंट नंबर फाइव, आपको दस बीस रुपए के लालच में आके कोई भी नॉन ब्रांडेड cement नहीं परचेस करना है, आपको एक ब्रांडेड cement ही परचेस करना है, जैसे अल्ट्राटेक, अंबुजा, जेके, इस प्रकार के जो ब्रांडेड cement है परचेस करना है। Point number six, cement bag को खरीदने से पहले आपको उस पर उसका एमआरपी अवश्य चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि ऐसा होता है कि मार्केट में आपको cement के रेट से अधिक रेट पर आपको cement सेल करने की कोशिश की जाती है, जिसमें आपका पैसा वेस्टेज हो सकता है और आप ठगी के शिकार हो सकते हैं। इसलिए आपको बैग पर एमआरपी अवश्य चेक कर लेना है। Point number seven, use no hook, यानी कि बैग पर यूज नो हुक का सिंबल्स बना होना चाहिए और बैग्स को अनलोड करने के लिए हुक का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। यदि उस बैग में हुक का इस्तेमाल किया होगा तो वहाँ से एयर पास होगी cement में, जिससे cement जमना शुरू हो जाता है, उसमें ढेले बन जाते हैं, तो इसलिए आपको उस प्रकार का cement नहीं लेना है। Point number eight, cement bag पर पैकिंग डेट आपको अवश्य देखना है कि वह किस डेट को पैक किया गया है, जिससे हमें expiry date का भी उसमें पता चलता है। पैकिंग डेट है वह वीक, मंथ और ईयर में होनी चाहिए और आपको थ्री मंथ से अधिक पुराना cement आपको अपना घर बनवाने में यूज नहीं करना है। पॉइंट नंबर नाइन, कंपनी का एड्रेस उस बैग पर अवश्य पड़ा होना चाहिए, जिससे भविष्य में कोई भी यदि दिक्कत आती है तो आप उस एड्रेस पर कॉन्टेक्ट करके उस बैग के बारे में जान सकते हो और उस, और उस कमी के बारे में बता सकते हो जो आपके मकान बनाने में हुई है। Point number ten, cement bag खरीदने से पहले आपको आई एस कोड आपको अवश्य देखना है। एक होता है I S I mark, I S I code. यदि आप ओपीसी 53 ग्रेड का cement ले रहे हैं तो उस पर बारह छब्बीस नौ ये कोड होना चाहिए और यदि आप पीपीसी cement ले रहे हैं तो उस पर चौदह नवासी कोड होना चाहिए। इन सभी, इन सभी पॉइंट्स को ध्यान में रख करके यदि आप cement खरीदेंगे तो आप एक परफेक्ट cement खरीद पाएंगे और अपना घर बहुत ही मजबूत बना पाएंगे। यदि cement की आप expiry date के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए, हम उस पर भी एक वीडियो अवश्य बनाएंगे। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए।